हेलो बच्चों, welcome to Harsh public school Gurugram YouTube channels. तो लास्ट लेक्चर आपने देखा था बच्चों सेल्फ प्रैक्टिस थ्री सी का, राइट? और वो कंप्लीट वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चन था, तो सभी का वर्ड प्रॉब्लम्स और उनके जो कैसे स्टेटमेंट लिखे से समझ में आ गया है।
को अच्छे हैं वो
और अगर आपने नहीं देखा है तो वो वीडियोस ज़रूर देखो बच्चों, जिससे कि आपको जो स्टेटमेंट वाले हैं, स्टोरी सम वाले जो क्वेश्चंस हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और कैसे लिखा जाता है ये आपको समझ आ जाएगा। तो अगर आपने देख रखा है तो बहुत अच्छी बात है। तो आज हम कवर करेंगे properties of addition.
Right
Properties of additions क्या कहता है और आपको कैसे समझना लेना है, जिससे कि आप इनके जो क्विक असाइनमेंट्स अभी मैं करवाऊंगा उसमें आपको हेल्प मिलेगा और उसके बाद जो है बच्चों आपको एक्सरसाइज आएंगे तो वहाँ पे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। तो देखिए सबसे पहले कह रहे हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ एडिशन, राइट। तो एडिशन के भी बहुत प्रॉपर्टीज़ होते हैं, तो कुछ प्रॉपर्टीज़ को हम डिस्कस करेंगे आपके स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग। सो, पहला प्रॉपर्टीज में कह रहे हैं change the order of two addends does not change the sum. कह रहे हैं कि दो एडेंस के ऑर्डर को अगर आप चेंज कर देते हैं ना तो उनके सम में कोई चेंज नहीं होता है। This is called order properties of additions. ये हम क्या कहते हैं, ऑर्डर ऑफ प्रॉपर्टीज कहते हैं। जैसे अगर एग्जाम्पल के लिए मैं बताऊं, जैसे देखो बच्चों ए और प्लस बी, तो इसको अगर मैं बी प्लस ए लिख दूँ ना तो इसमें क्या होता है, देखो ऑर्डर सिर्फ चेंज हो गया, एडेंस में कोई चेंज नहीं आ रहा है। Two addends does not change and their sum will be never change. Example आप यहाँ पे देखिए, find the sum of forty four thousand six hundred nineteen and two thousand eight hundred thirty six. तो ये हमें दे रखे हैं दो एडेंस। अब दोनों एडेंस को हम दो तरीके से ऐड कर रहे हैं। देखो वंस टेंस हंड्रेड्स थाउजेंड्स है, तो हमने पहले एडेंस लिखा फिर दूसरे एडेंस लिखा, दोनों का ऐड किया seventy four seven thousand four hundred fifty five आया। सेकेंड वे देखिए हमने इसको उल्टा कर दिया, पहले ये एडेंस लिया फिर ये एडेंस लिया, दोनों एडेंस को जब हमने ऐड किया तो रिजल्ट क्या आया, सेवन थाउजेंड four hundred fifty five आया। तो हमने क्या देखा कि ये प्रॉपर्टी जो है, ये ऑर्डर जो है बच्चों एप्लीकेबल है, हर एक के लिए एप्लीकेबल है। तो we see that that equals to that, understand क्या होगा, seven thousand four hundred fifty fifty five आ जाएगा। So this provides the order of properties of additions, order properties of additions. आगे जाके कम्युनिकेटिव्स लॉ आएगा बच्चों, आप हायर क्लास में जाएंगे तो समझेंगे, राइट। अभी आप यही समझिए order order properties of additions. I hope ये बातें समझ में आ गया। चलिए अगले प्रॉपर्टीज को देख of any, the sum of any numbers and zero is the number itself.
sum लेते हैं।
यानी किसी भी नंबर में बच्चों अगर आप जीरो ऐड करते हो ना तो रिजल्ट क्या होगा, इटसेल्फ होगा। और ऐसे प्रॉपर्टीज को हम लोग क्या बोलते हैं, एडिटिव प्रॉपर्टीज ऑफ जीरो बोलते हैं।
ऐसे प्रॉपर्टीज को क्या बोलते हैं? एडिटिव प्रॉपर्टीज ऑफ जीरो बोलते हैं। तो आई होप ये बातें आपको अच्छे से एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया, राइट? समझ में आया? किसी भी नंबर में यानी एनी नंबर में अगर आप जीरो ऐड करोगे ना तो वो नंबर इटसेल्फ आएगा। चलिए एग्जाम्पल दिखाते हैं आपको। यहाँ पे देखिए example number 10, find the sum of 51,682 and 0। तो अब यहाँ पे हमने टेबल बना करके आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अ, 51,682 में 0 ऐड करेंगे तो क्या होगा, वो नंबर ही आएगा, वो नंबर रिजल्ट सेम आएगा। So that's properties is known as additive properties of zero. Understand? अच्छे से समझ आया है प्रॉपर्टीज। चलिए अब थर्ड प्रॉपर्टीज देखिए। थर्ड प्रॉपर्टीज क्या कहता है? The way in which we group the addends does not change the sums. This is called group या associative properties of additions. मतलब क्या कह रहा है? द वे इन विच, कह रहा है वो एक वे है, we group the addends, group of addends यानी दो या दो, एक दो से ज्यादा मान लो एडेंस ग्रुप में होता है, does not change, so that's the sum does not change. मतलब उन तीनों को अगर आप ऐड कर देते हैं तो उसमें सम में कोई चेंज नहीं आएगा, तो हम उसको क्या बोलते हैं? Group is called associative properties of additions. Understand? Let's see the examples. So यहाँ पे देखो ए बी एन सी दे रखा है। अब इनको दो अलग-अलग तरीके से हम ऐड करके देखते हैं कि क्या इनके सम में कुछ चेंज आ रहा है, और अगर चेंज नहीं आ रहा है तो हम ये, अ, 100% कह देंगे कि ग्रुपिंग या फिर associative properties of additions applicable है, right. So first way is that, first way देखो इस तरीके से अरेंज किया है, तो पहले इन दोनों को ऐड कर दो तो ये रिजल्ट निकल के आ गया। आप ऐसे अच्छे से देखिए रिजल्ट आया, और फिर उसके बाद जो ये रिजल्ट आया उसमें हमने, अ, ये वाला पार्ट ऐड किया तो ये आया। फाइनली जो रिजल्ट आया, अ, two, uh, twenty two thousand two hundred forty two आया। सेकेंड वे में देखिए पहले हमने इस दोनों को ऐड करा, ये रिजल्ट आया, जो रिजल्ट आने के बाद यहाँ लिखा और फिर ये जो थर्ड वाला पार्ट है ये वाला पार्ट यूज किया, फिर वही रिजल्ट आया। तो हमने क्या देखा कि अगर हमें तीन नंबर्स दे रखे हैं, तीनों को अलग-अलग, अ, ग्रुप बना करके भी ऐड करते हैं या कैसे भी ऐड करेंगे ना, तो सब में कोई चेंज नहीं आएगा, और सब में कोई चेंज नहीं आएगा तो उसी को तो हम कहते हैं बच्चों एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन कहते हैं। उसी को क्या कहते हैं? एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन कहते हैं। तो आई होप ये बातें आपको समझ आ गया, और इस तरह के क्वेश्चंस होंगे तो आप आसानी से इसके आंसर्स फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए इसी प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग आपको कुछ, अ, एग्जाम्पल्स दिए हैं, कुछ क्विक असाइनमेंट्स दिए हैं कि क्या आप क्विक असाइनमेंट्स इस जो तीन प्रॉपर्टीज मैंने बताया, क्या इन तीनों प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग आप भर पाते हैं या नहीं, राइट। भर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भर पाते तो पर भी अच्छी बात है, बिकॉज मैं आपको कंप्लीट ए टू जेड सारे पॉइंट डिस्कस करता हूं आपके साथ, राइट। तो आपको ये अब तक तो समझ आ ही गया होगा, है ना। चलिए, तो कोई बात नहीं, आप इनको समझिए, बट फील जरूर लीजिए बच्चों, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं, आपके टेस्ट में भी पूछे जा सकते हैं, ओरल भी पूछे जा सकते हैं, या कहीं पे कॉम्पिटिशन से एग्जाम देने जाते हैं, किसी स्कूल के एंट्रेंस एग्जाम देने जाते हैं, तो वहाँ पे भी ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए और आप प्रैक्टिस करोगे तो और भी परफेक्ट हो जाएगा आपका। सो, अब आप यहाँ पे देखिएगा using the properties of addition, अभी जो हमने तीन प्रॉपर्टीज पढ़े हैं एडिशंस का, उन्हीं के अकॉर्डिंग कुछ क्वेश्चंस हैं। Fill in the blanks with each make each sentence true. अच्छा, सेंटेंस को ट्रू बनाना है। सो, अब देखो 75 यहाँ पे है, 95 है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे ये 98 लिख देंगे और 75 लिख देंगे, तो ये स्टेटमेंट क्या होगा, ट्रू हो जाएगा। ये जो सेंटेंस है ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, है ना, क्योंकि यही हमने पढ़ा था किसमें, first properties order properties of addition में देखा था कि ए प्लस बी तो बी प्लस ए था, तो हमने वो प्रॉपर्टीज, यानी ये जो पहले प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग से। अब आप यहाँ पे देखिए 403 और फोर फाइव फोर नाइन एट है, यहाँ पे भी वही सेम है, ऑर्डर प्रॉपर्टीज है बच्चों, ऑर्डर प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन पे यही था, A plus B B plus A, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए क्या है, जीरो प्लस दैट, ये सेकंड प्रॉपर्टीज है बच्चों, क्योंकि मैंने बताया था आपको सेकंड प्रॉपर्टीज कि एनी नंबर में अगर आप जीरो ऐड करोगे ना तो वो नंबर इटसेल्फ ही आएगा, है ना। तो वही चीज इन्होंने घुमा के पूछा है, सेम डी में भी वही है। चलिए अब देखिए सेकंड में क्या है, रिप्लेस ईच, ये जो डैश है with the numerals using the associative properties of addition. अच्छा, अभी आपको थर्ड प्रॉपर्टीज मैंने एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज डिटेल बताया। देखो सेवन प्लस फोर है और प्लस थ्री आ गया, ये तीन नंबर है, तो यहाँ पे देखो सेवन हमने बाहर किया, फोर प्लस थ्री तो क्या होगा, फोर्टीन आ जाएगा। तो इधर से इस साइड भी ऐड करोगे तो फोर्टीन आएगा, इस साइड भी ऐड करोगे तो फोर्टीन आएगा। क्लियर। बी पार्ट में आप देखिए आ, ये नंबर हमें दे रखा है यहाँ पे, आ, ये नंबर फोर एट वन दे रखा है, तो नाइन नाइन फोर क्या होगा बच्चों, थर्टीन। तो यहाँ पे देखो फोर एट और वन क्या होगा, नाइन नाइन फोर क्या होगा, थर्टीन, दोनों मैच कर गया तो हमारा थर्टीन रिजल्ट आ जाएगा। तो आपने देखा कि कैसे क्विक असाइनमेंट्स आपको करना है और कितना इजी है। क्यों इजी है, क्योंकि आपने क्या किया बच्चों कि जो प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशंस को अच्छे से समझा है, पहले दूसरे तीनों समझा है आपने, तो उसके बेस पे ये आपको बहुत इजी लगा, बहुत आसान लगा। चलिए आगे बढ़े, आपने समझा कि तीन प्रॉपर्टीज मैंने आपको बताया, पहला ऑर्डर ऑफ प्रॉपर्टीज आपने देखा, फिर एडिटिव प्रॉपर्टीज ऑफ जीरो देखा, फिर एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन देखा। तो अब बच्चों हम कवर करने वाले हैं सब्ट्रैक्शन, राइट, क्योंकि आगे के जो टॉपिक है वो सब्ट्रैक्शन। देखो सब्ट्रैक्शन क्या होता है इन जनरल वे में अगर मैं आपको समझाऊं कि सब्ट्रैक्शन में क्या होता है, तीन मेन पार्ट होता है बच्चों, तीन मेन पार्ट आपको याद रखना पड़ता है। चलिए वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखो जो पहला वैल्यूज होता है वो मैन्यूड होता है, और जो सेकेंड वैल्यू होता है वो सब्ट्राहेंड होता है, और जो रिजल्ट आता है दैट इज कॉल्ड डिफरेंस। तो अब इसमें एक चीज और समझो, जो सबसे बड़ा यानी हायर माइनस लोअर होता है, जो हायर वैल्यूज होता है ना उसको हम मैन्यूड बोलते हैं, मैन्यूड है ना, और जो स्मॉलर वैल्यू होता है उसको सब्ट्राहेंड बोलते हैं, और जो रिजल्ट आता है दैट इज कॉल्ड डिफरेंस बोलते हैं उसको, है ना। तो आई होप आपको ये तीन ही वर्ड आपको समझ में आ गया, है ना। यहाँ पे देखो कह रहे smaller value subtrahend and calls the minuend, ठीक है, स्मॉलर देन द सब्ट्राहेंड्स, ठीक है, ये भी क्लियर, तीनों वही बात सेम कह रहा है। आप यहाँ से डेफिनेशन भी अच्छे से याद कर सकते हैं। चलिए अब देखिए आपको इससे पहले जो एडिशन आपने किया था, फोर डिजिट के नंबर्स को आपने एडिशंस किया था, फाइव डिजिट्स के नंबर को, सिक्स डिजिट्स के नंबर को किया था, है ना, और उस पर कई सारे वर्ड प्रॉब्लम्स किए थे। तो अब सब्ट्रैक्शंस की है, पहले फोर डिजिट देखेंगे, फिर फाइव डिजिट देखेंगे, है ना, फिर इस तरीके से आगे बढ़ेंगे। सो अब यहाँ पे देखिए सिंपल सी बात है, सब्ट्रैक्ट कह रहा है, right, from eighty five eight thousand five hundred eighty four, right. तो फ्रॉम कह रहा है तो इसमें से हमें करना पड़ेगा, है ना। तो आप दो तरीके से कर सकते हैं, ये तो सिंपल तरीका कर सकते हैं, या ये आप देख रहे हैं ये कॉम्पैक्ट तरीके हैं, या एक्सपेंडिंग तरीके, या सिंपल से अच्छे। आप टेबल बना के करना चाह रहे हैं तो टेबल बना के भी कर सकते हैं, राइट। तो आपको यहाँ पे तीनों स्टेप समझ में आ गया कि सब्ट्रैक्शंस अलग अलग मेथड से, है ना, आप कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं। आपको जो इजी लगे आप वो मेथड यूज कर सकते हैं, राइट। बिकॉज हमारे हिसाब से ये मेथड ज़्यादा इजी है, ये मेथड थोड़ा सा लेंदी है बट इजी तो है ही, राइट। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, राइट। सेकंड केसेस में आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे सेम वही है बच्चों, थ्री थाउजेंड। अब यहाँ पे देखो कह रहे हैं यहाँ पे फ्रॉम रॉम नहीं है तो सिंपल है, तो ये हो जाएगा हमारा मैन्यूट, ये हो जाएगा सबट्राहेंड, और जो रिजल्ट आएगा वो आ जाएगा हमारा डिफरेंस। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, या फिर इनको एक्सपेंडेड फॉर्म बना करके कर सकते हो, या फिर सिंपल फॉर्म में कर सकते हो, या राइटिंग भी प्रॉपर तरीके जो करते हैं आप ऐसे भी कर सकते हो। तो इसमें अलग अलग मेथड्स दिए हुए हैं, आपको देखना है कि आपको कौन सा मेथड सुटेबल है और आप आसानी से कौन से मेथड से कर सकते हो। क्लियर। चलिए आप एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन को भी यहाँ पे देख पा रहे होंगे, है ना। तो फोर्टीन में देखिए, अब यहाँ पे देखो कह रहे हैं कि six thousand eight hundred forty five from eight thousand seven hundred. From जब भी आता है ना बच्चों तो इसमें से हमें करना पड़ता है ना। तो आप इस तरीके से कर सकते हो या सिंपल वे में कर सकते हो। तो I hope ये बातें आपको अच्छे से समझ आ गया, अच्छे से क्लियर हो गया। चलिए अब इनके बेस पे एक असाइनमेंट्स है, इसको क्विक असाइनमेंट्स इनको आपको दिखाते हैं और इनको सॉल्व करते हैं, राइट। देखो यहाँ पे कह रहा है क्विक असाइनमेंट्स, राइट। तो क्विक असाइनमेंट्स में कह रहा है कि solve and fill, solve and find what a numeral should be fill is a circle in each of the following. अच्छा, यहाँ पे तीन क्वेश्चन दे रखा है और ये जो सर्कल से सर्कल में फिल करना है, वैसे मैंने फिल कर रखा है जैसे कि कम समय में मैं आपको ज़्यादा बातें को अच्छे से एक्सप्लेन करके समझा पाऊँ, है ना, राइट। सो अब यहाँ पे देखो ये डिजिट्स हमें यहाँ पे भरना है, वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड्स है। तो यहाँ पे देखो थ्री में से नाइन तो जाएगा नहीं, तो इसमें से कैरी लोगे, बट इसमें तो कुछ है नहीं, इसमें से लोगे इसमें भी नहीं है तो इसमें से कैरी लो, तो इसमें से कैरी इसमें आएगा बच्चों, इसमें से कैरी इसमें और इसमें से कैरी इसमें। तो ये थ्री जो है और ये इसको कैरी दे रहा है तो ये टेन प्लेस पे है, तो टेन इसको कैरी देता है, एक कैरी नहीं देता है। बट हाँ हम मान के चल रहे हैं कि एक कैरी ले लें, लेकिन ये टेंस प्लेस पे अगर एक वैल्यू आ जाता है तो दस आ जाता है इसके पास, तो ये थर्टीन बन जाता है। समझ गए बात के थर्टीन क्यों बना, तो थर्टीन बन गया और थर्टीन में से नाइन को अगर आप लेस करोगे तो क्या होगा, सिक्स आ जाएगा। अब देखो बच्चों ये नाइन बचा, नाइन में से थ्री जाएगा तो सिक्स, ये हो गया नाइन, नाइन में से फाइव जाएगा फोर और ये बच गया सेवन, तो सेवन में से फोर जाएगा तो थ्री, तो ये आपका रिजल्ट आ जाएगा। इस तरीके से सर्कल में फिल करना था। तो I hope समझ में आ गया। सेम प्रोसेस यहाँ पे भी है बच्चों, वही प्रोसेस यहाँ पे भी है। आपको क्या करना है, ये देखो लेस नहीं हो रहा है तो इसमें से कैरी लोगे, राइट, और ये टेन प्लेसेस पे तो यहाँ वन के बजाय टेन देता है, बट हम फील लेते हैं कि वन लिए हैं ना, और ये वन स्क्वायर बना देता है थर्टीन, तो थर्टीन में से फोर जाएगा तो नाइन, और ये खुद थर्टीन बचा, थर्टीन में से एट जाएगा फाइव, फिर थर्टीन बचा, थर्टीन में से थ्री बच गया ना। समझ रहे हो बात को, फील तो समझ रहे हैं ना। तो ये रिजल्ट आ गया two thousand seven hundred fifty nine आ जाएगा। एंड सेम here यहाँ पे ये चीज़ दे रखा है, ये फिल करना था तो समझ में आ गया आपको अच्छे से, ये आप फिल कर लिए होंगे। तो I hope आपको क्विक असाइनमेंट अच्छे से समझ में आ गया। और जो सब्ट्रैक्शन के जो इंट्रोडक्शन पार्ट थे, जो मैन्यूट्स, सब्ट्राहेंड और डिफरेंस, तीनों आपको समझ में आ गया और तीनों के एग्जाम्पल भी समझ में आ गया, राइट। तो मिलेंगे नई एक्सरसाइज के साथ बहुत जल्दी बच्चों। तब तक अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और पीछे की वीडियोस नहीं देखा है तो चैनल पे विजिट करके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे आपको कंप्लीट बच्चों इनिशियल स्टेट से लेकर के अब तक जितने भी क्वेश्चंस है, एग्जाम्पल्स है, एक्सरसाइज है, कॉन्सेप्ट है, सभी मैं कवर करते जा रहा हूँ आप लोगों के लिए, राइट। तो मिलेंगे बहुत जल्दी अगले एक्सरसाइज के साथ भी, राइट। तब तक पढ़ाई करते रहे। All the very well.